नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के इस यूट्यूब चैनल में। आज है 26 अगस्त का दिन और 26 अगस्त के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न होंगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देख लेते हैं आज के दिन यानी 26 अगस्त के दिन के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के प्रश्नों को। पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किसे टाइम मैगजीन के 100 महानतम स्थानों की सूची में सम्मिलित किया गया है? तो हाल ही में 100 महानतम स्थानों की सूची में सम्मिलित किया गया है टाइम मैगजीन के अनुसार सोहो हाउस और स्टैचू ऑफ यूनिटी को। यानी जो ऑप्शन है इस प्रश्न का सी बिल्कुल सही है। सोहो हाउस और स्टैचू ऑफ यूनिटी इन दोनों को टाइम मैगजीन के 100 महानतम स्थानों की सूची में सम्मिलित किया गया। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, टाइम पत्रिका ने 2019 की दुनिया के महानतम स्थानों की दूसरी वार्षिक सूची को जारी कर दिया है। इस वार्षिक सूची में टोटल 100 स्थानों को सम्मिलित किया गया है। इन 100 स्थानों में से दो स्थान भारत के भी हैं, जिनमें से पहला है स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात में है और उसके बाद सोहो हाउस जो कि मुंबई में है। यह दो भारतीय स्थान हैं जिनको इन 100 महानतम स्थानों की सूची में सम्मिलित किया गया है। अगर हम बात करें स्टैचू ऑफ यूनिटी की तो इसकी जो कुल ऊंचाई है पाँच सौ संतानवे फीट है। कितनी है? पाँच सौ संतानवे फीट है कुल ऊंचाई स्टैचू ऑफ यूनिटी की। अगर हम मीटर की बात करें तो 182 मीटर कुल ऊंचाई है स्टैचू ऑफ यूनिटी की, जो कि दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा स्टैचू है जो गुजरात में स्थित है। उसके बाद जो दूसरा स्थान है सोहो हाउस, यह मुंबई में स्थित है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। यह दो भारतीय स्थान हैं जिनको टाइम पत्रिका के 2019 के 100 महानतम सूच 100 महानतम स्थानों की सूची में सम्मिलित किया गया है। तो ये दो नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप जरूर याद रखिएगा। तो यह था हमारा पहला प्रश्न आज के दिन यानी 26 अगस्त के दिन के करंट अफेयर्स के वीडियो का। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए, जो कि हम डेली बेसिस पे आप तक पहुंचाते हैं करंट अफेयर्स का, तो इस वीडियो पे एक लाइक आप जरूर कीजिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिएगा तथा अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के डेली करंट अफेयर्स के वीडियो को पाने के लिए। तो आइए वीडियो की शुरुआत को और आगे बढ़ाते हैं और देख लेते हैं आज के दिन के और इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को। दूसरा प्रश्न हमारा है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में एक स्मारक का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में हमारे देश के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा फ्रांस में एक स्मारक का उद्घाटन किया गया है। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन जो है बी बिल्कुल सही है। फ्रांस में एक इमारत, एक स्मारक का उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो अब यह स्मारक है क्या? तो मैं आपको बता दूं, फ्रांस में एक पर्वत थी, वहाँ पे पर्वत पे एयर इंडिया के दो विमान क्रैश कर गए थे। तो इसी विमान में हमारे देश के जो हमारे देश को जो परमाणु ऊर्जा के जनक हैं होमी जहांगीर भाभा, और इसके साथ ही एयर इंडिया में जो भी यात्री थे उनकी मृत्यु हो गई थी। तो इन्हीं यात्रियों की याद में यह स्मारक बनाया गया है फ्रांस में। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। अब यह फ्रांस में स्मारक का उद्घाटन किया गया है, तो आइए फ्रांस के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। यहाँ पे मैप में फ्रांस है। सबसे पहले आपको याद रखने की जरूरत है फ्रांस की राजधानी। तो फ्रांस की जो कैपिटल है वो है प्रेजेंट टाइम में पेरिस। क्या है? पेरिस प्रेजेंट टाइम में फ्रांस की कैपिटल है। उसके बाद यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन। कौन है? इमैनुअल मैक्रॉन यहाँ के राष्ट्रपति हैं। और यहाँ की जो करेंसी है फ्रांस की सी एफ ए फ्रैंक। क्या है? C F A franc present time में फ्रांस की करेंसी है। और एक और करेंसी फ्रांस में चलती है यूरो। तो इन दोनों का नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है इस प्रश्न से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हाल ही में हुनर हाट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो हाल ही में यह हुनर हाट का उद्घाटन किया गया है राजस्थान के जयपुर में। यानी ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का बिल्कुल सही है, जयपुर में हुनर हाट का उद्घाटन किया गया है। यह जो हुनर हाट है यह इसका उद्घाटन केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा किया गया है जयपुर के जवाहर कला केंद्र में। तो इसे भी आप याद रखिएगा। यह जो हुनर हाट है मास्टर कारीगरों को रोजगार और रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए बनाया गया है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो केंद्रीय मानव केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के जो हमारे मंत्री हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं पिक्चर में, ये हैं अब्बास नकवी इनके द्वारा और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा। कहाँ पे किया गया है? तो राजस्थान के जवाहर कला केंद्र में। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में बुक माई फॉरेक्स ने किस बैंक के साथ एक समझौता किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, हाल ही में बुक माई फॉरेक्स ने यस बैंक के साथ एक समझौता किया है। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, यस बैंक के साथ बुक माई फॉरेक्स ने समझौता किया है। अब यह बुक माई फॉरेक्स है क्या? तो यह एक बुक माई जो फॉरेक्स है यह फॉरेन करेंसी मनी मार्केट है। क्या है? यह एक फॉरेन करेंसी का मनी मार्केट है। इसी ने यस बैंक के साथ समझौता किया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यह है बुक माई फॉरेक्स जिसने यस बैंक के साथ समझौता किया है। अब यह समझौता यस बैंक के साथ किया गया है। तो आइए इस बैंक यस बैंक के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। सबसे पहले आपको याद रखने की जरूरत है यस बैंक की स्थापना। तो यस बैंक की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2004 में। वर्ष 2004 में यस बैंक की स्थापना की गई थी तथा इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में तथा यस बैंक के प्रेजेंट टाइम में एमडी और सीईओ हैं रवनीत गिल। कौन है?
रवनीत गिल प्रेजेंट टाइम में यस बैंक के सीईओ हैं, तो इन्हें भी आप याद रखिएगा। अगला जरूरी प्रश्न हमारा है, हाल ही में भारत ने विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो हाल ही में हमारे प्या-, प्यारे देश भारत ने विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में पदक जीता है कांस्य, यानी इस प्रश्न का ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने कांस्य पदक जीता है। अब यह कांस्य पदक भारत के द्वारा जीता गया है कहाँ पे? तो विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप में। तो आपको एक चीज़ और याद रखने की जरूरत है, यह जो टूर्नामेंट है कहाँ पे आयोजित किया गया? तो यह जो टूर्नामेंट है यह आयोजित किया गया था स्पेन के मैड्रिड शहर में। कहाँ? तो स्पेन के मैड्रिड शहर में इस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। इस टूर्नामेंट का नाम क्या है? तो विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप। तो इसे भी आप याद रखिएगा, भारत ने इस चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो यह काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो विश्व चैंपियन, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं पीवी सिंधु। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है, पीवी सिंधु विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। यहाँ पे पिक्चर में आप देख पा रहे हैं ये है पीवी सिंधु, इन्हीं के द्वारा यह खिताब कायम किया गया है। तो यह जो हमारी भारतीय शटलर हैं पीवी सिंधु ने स्विट्जरलैंड के बासेल में फाइनल में जापान की नाजोमी ओकुहारा को हराकर विश्व चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम किया है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। यह सिंधु का तीसरा सीधा विश्व चैंपियनशिप फाइनल था। इस जीत के साथ 24 वर्षीय शटलर जिनका नाम है पीवी सिंधु ने विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर वह पहले भारतीय बन गई हैं। तो इन्हें भी आप याद रखिएगा, यह है पीवी सिंधु। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, फोर्ब्स द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला अभिनेत्रियों की सूची में शीर्ष पर कौन है? तो आपको बताना है कि फोर्ब्स द्वारा हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई थी विश्व में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले पुरुष एक्टर और महिला एक्टरों की। तो पुरुष एक्टर के बारे में मैंने आपको पिछले करंट अफेयर्स के वीडियो में बताया था। तो अब इसमें हम पूछ रहे हैं महिला अभिनेत्रियों के बारे में। तो सबसे अधिक कमाई करने वाली विश्व की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला अभिनेत्रियों की सूची में शीर्ष पर कौन है? तो इनका नाम है स्कारलेट जॉनसन। यानी इस प्रश्न का ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। स्कारलेट जो जॉनसन है यह नंबर एक पर है महिला अभिनेत्रियों में सबसे अधिक कमाई करने के मामले में। तो यानी इस प्रश्न का ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये है स्कारलेट जॉनसन, जो कि दुनिया में सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला अभिनेत्रियों की सूची में नंबर एक पे हैं। आपको इनका रोल याद होगा, यह एक ब्लैक विडो के नाम से मशहूर इनका रोल है। इन्होंने अवेंजर्स मूवी में भी काम किया है, अवेंजर्स मूवी में इनका काफ़ी अच्छा किरदार है, तो इन्हें आप याद रखिएगा। ये हैं स्कॉर्लेट जॉनसन, जिनके द्वारा सबसे अधिक कमाई की जाती है महिला एक्टर में, तो इन्हें आप याद रखिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ सूची भी अपलोड कर दी है कि विश्व में सबसे अधिक कमाई करने वाली महिलाओं की। तो सबसे नंबर पे जैसा कि हमने बताया स्कॉर्लेट जॉनसन है, इनकी कुल कमाई की हम बात करें तो 56 मिलियन डॉलर। इसके बाद सोफिया वर्गीज हैं 44.1 मिलियन डॉलर के साथ दूसरे स्थान पे। तीसरे स्थान पे रीज विदरस्पून है, उसके बाद निकोल किडमैन, उसके बाद पाँचवें नंबर पर जेनिफर एनिस्टन है, छठे पर कली क्यूको हैं, सातवें पर एलिजाबेथ मास हैं, उसके बाद आठवें पर मार्गोट रोबी, नौवें पर चार्लिस थेरान और दसवें पर एलेन पोम्पोवा। तो ये नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप जरूर याद कर लीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर रुपे कार्ड का लॉन्च किया? तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहाँ पे रुपे कार्ड को लॉन्च किया गया है? तो यह देश है, यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन में मिसप्रिंट हो गया, यहाँ राइट आंसर हो जाएगा यूएई में। कहाँ पे? तो संयुक्त अरब अमीरात में रुपे कार्ड को हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया। तो यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन में मिसप्रिंट हो गया है, इसका राइट आंसर होगा यूएई, यानी संयुक्त अरब अमीरात में रुपे कार्ड को लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन जो है हमारा पूरा गलत है, यहाँ पे राइट आंसर होगा यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात। तो इसे आप याद रखिएगा, संयुक्त अरब अमीरात में रुपे कार्ड को लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो यह है भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रुपे कार्ड लॉन्च किया है, जो इलेक्ट्रॉनिक भुगतान के भारतीय स्वदेशी प्रणाली को शुरू करने के लिए मध्य पूर्व में संयुक्त अरब अमीरात का पहला देश बन गया। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यूएई पहला देश बन गया जहाँ पे यह कार्ड लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो इसे भी आप याद रखिएगा। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है अबू धाबी। क्या है? अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है और यहाँ की करेंसी है दिरहम। क्या है? दिरहम यहाँ की करेंसी है। अगला इंपॉर्टेंट है, हाल ही में किस राज्य ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिहार राज्य, यानी ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है। हाल ही में बिहार राज्य ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिकों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया, यानी इस प्रश्न का ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अब ये एकल उपयोग वाले प्लास्टिक होते क्या हैं, तो आइए इनके बारे में भी हम कुछ जान लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा, जैसे कैरी बैग हो गया, पानी की बोतलें हो गई, उसके बाद स्ट्रॉ हो गया जिससे हम कोई भी शेक वगैरह पीते हैं, उसके बाद जो डिस्पोजल के ग्लास होते हैं उनको हम एक बार उपयोग करने के बाद उनको हम फेंक देते हैं। तो ये सभी सिंगल यूज प्लास्टिक के उदाहरण हैं जिनको पूरी तरह से बैन कर दिया गया है बिहार की गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अब यह बिहार की गवर्नमेंट के द्वारा बैन किया गया है तो बिहार की जो राजधानी है पटना है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं तथा बिहार के नए जो राज्यपाल बने हैं वो बने हैं फागू चौहान। तो इन्हें भी आप याद रखिएगा, फागू चौहान नए राज्यपाल बने हैं बिहार के। हाल ही में राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो हाल ही में राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का जो उद्घाटन है यह किया गया गाजियाबाद में, यानी ऑप्शन जो है इस प्रश्न का सी बिल्कुल सही है, गाजियाबाद में राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अब यह राष्ट्रीय खाद्यशाला जो खाद्य प्रयोगशाला है इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो उद्घाटन है किया गया है हमारे जो प्रेजेंट टाइम में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा। किसके द्वारा? तो हमारे प्रेजेंट टाइम में जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा यह उद्घाटित किया गया है राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला। तो इसे भी आप याद रखिएगा। एक चीज़ और आप याद रखिएगा, यह जो राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला है यह एफ एस एस ए आई का एक हिस्सा है। तो एफ एस एस आई का ही इकाई है यह राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तो, तो ये हुए दस इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न आज के दिन यानी 26 अगस्त के करंट अफेयर्स के प्रश्नों के। आइए वीडियो में और आगे बढ़ते हैं और सॉल्व कर लेते हैं कल के क्विज को। तो कल का जो हमारा क्विज था कि हाल ही में फोर्ब्स की सबसे अधिक कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में पहले नंबर पे कौन था, तो कल के हमारे क्विज का जो राइट आंसर हो जाएगा, सबसे अधिक कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में नंबर वन पे हैं ड्वेन जॉनसन, यानी ऑप्शन जो ए है बिल्कुल सही है, यह रॉक के नाम से भी मशहूर हैं। ड्वेन जॉनसन नंबर एक पे हैं शीर्ष अभिनेताओं में कमाई करने के मामले में, तो इनका नाम आप याद रखिएगा ड्वेन जॉनसन। इसके बाद हम भारतीय अभिनेता अक्षय कुमार की बात करें तो पूरे विश्व में सबसे अधिक कमाई करने वाले की सूची में चौथे स्थान पे हैं भारतीय अभिनेता अक्षय कुमार। तो ये कल के क्विज का हमारा जवाब हो गया। अब आते हैं आज के अपने प्रश्न पे। तो आज का हमारा क्विज है, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है? तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इसका आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि विश्व का सबसे पहला देश कौन बना है जिसके द्वारा पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया गया है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, इसका जवाब हम कल के वीडियो में आपको देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए करंट अफेयर्स के वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.